बीते पिछले कई दिनों से साफ तौर पर नजर आ रहा है कि ईडी की छापेमारी कई राजनीतिक दलों पर देखने को मिल रही है। जो सत्ता में है भारतीय जनता पार्टी, उसे छोड़कर अब तक कई राजनीतिक दलों के दिग्गज नेता हैं जो ईडी के शिकंजे में फंसते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में विपक्षी दल बार-बार यही कह रहा है, जैसा कि हमने आपको आ, कहा ही कि बीजेपी को छोड़कर, बीजेपी के दिग्गज नेताओं को छोड़कर छापेमारी जो देखने को मिल रही है वो विपक्षी दलों के खिलाफ देखने को मिल रही है। ऐसे में देखा जाए तो आखिरकार इन दिग्गज नेताओं का यहाँ पर क्या कुछ अहम फैसला होगा आने वाले समय में, जो समन भेजे जा रहे हैं बार-बार ईडी की तरफ से। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बारे में, जो अब तक ईडी के सामने पेश तक नहीं हुए हैं। आखिरकार क्या वाकई में इन्हें कोई बड़ी और कड़ी सजा मिल सकती है? क्या कुछ कहता है इस पर कानून, ये आपको बताएंगे। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। दरअसल आपको बता दें कि दिल्ली शराब नीति घोटाले मामले में arvind kejriwal को तीन समन भेजे जा चुके हैं, लेकिन अब तक वह ईडी के सामने पेश तक नहीं हुए हैं। बल्कि दूसरी ही तरफ उन्होंने मैं भी केजरीवाल ये मुहिम छेड़ दी है दिल्ली में और लोगों से वह समर्थन पा रहे हैं। उनका कहना ये है कि अगर वह जेल भी चले जाते हैं तो भी वह मुख्यमंत्री के पद पर रहेंगे, वह इस्तीफा नहीं देंगे और इसमें लोगों का ज्यादा से ज्यादा उन, उन्हें समर्थन भी मिल रहा है। दूसरी ही तरफ सात बार समन भेजा जा चुका है खनन मामले में हेमंत सोरेन को, वह अब तक ईडी के सामने पेश नहीं हुए हैं। ऐसे में आखिरकार ईडी का क्या कुछ कोई बड़ा कदम हो सकता है? क्या वाकई में इन्हें कोई कड़ी सजा मिल सकती है? इन दोनों ही दिग्गज नेताओं के अलावा बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव भी हैं जो ईडी के सामने पेश नहीं हुए हैं। आखिरकार कानून क्या कुछ कहता है? दरअसल जिस तरह से छापेमारी देखने को मिल रही है, इस छापेमारी के बाद अब यहाँ पर देखा जा रहा है कि कई ऐसे दिग्गज नेता हैं जो सलाखों के पीछे हैं और कुछ दिग्गज नेता, जैसे कि हमने आपको बताया ही, जो बड़े पद पर हैं, जो अब तक ईडी के सामने पेश नहीं हुए हैं, चुनौती दे रहे हैं ईडी के ही अधिकारियों को। जानकारी के लिए आपको बता दें कि दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा इकसठ से लेकर 70 तक इसे लेकर तमाम प्रावधान हैं, जिसमें समन जारी किए जाने से लेकर उसे तामील किए जाने तक के तमाम प्रावधान भी शामिल हैं। ऐसे में देखा गया है साफ तौर पर कि इसके तहत किसी न्यायिक प्रक्रिया में जारी किया गया समन उसे प्राप्त करने वालों को यह सूचित करता है कि उसे किसी मुकदमे में अभियुक्त ठहराया गया है, यानी उस पर आरोप लगा है या उसे न्यायालय में स्वयं को गवाह के रूप में प्रस्तुत होने का आदेश दिया गया है। ऐसे में ईडी के द्वारा जो समन भेजे गए हैं और किस कानून के तहत ये समन आया है, तो आपको बता दें कि prevention of money laundering act के तहत 50 के तहत ईडी पूछताछ के लिए लोगों को समन भेज सकती है। प्रावधानों के अनुसार सामने आया है कि ईडी के डायरेक्टर के पास जांच के उद्देश्य से सिविल कोर्ट की पावर होती है, चाहे न्यायालय की हैसियत से जांच हो, ईडी के सामने उपस्थित होने की या फिर रिकॉर्ड हो, सबूत हो, पेश करने के लिए आदेश दिए जा सकते हैं। ऐसे में देखा जाए तो ईडी के किस अधिकारी के पास यहां पर यह बड़ा अधिकार होता है समन जारी करने का। ईडी के director, additional director, joint director, deputy director या असिस्टेंट डायरेक्टर के पास यह अधिकार होता है कि वो जांच के लिए जरूरी पाए जाने वाले किसी को भी समन भेज सकते हैं, सबूत की मांग कर सकते हैं। ऐसे में यहां पर अगर नियम की बात कर ली जाए, समन की अवहेलना करने पर यहां पर क्या कुछ नियम है। जिस तरह से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal और बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ईडी के सामने पेश नहीं हुए हैं, तो आखिरकार इनके लिए क्या कुछ कड़े नियम हैं। आपको बता दें कि अगर कोई इस समन की अवहेलना करता है तो 500 से 10,000 रुपए तक का जुर्माना है या फिर एक महीने कैद या दोनों को ही, दोनों ही रिपीट या फिर दोनों ही सजा सुनाई जा सकती हैं। अब ऐसे में यहां पर क्या वाकई में गिरफ्तार किया जा सकता है इन नेताओं को? किसी को गिरफ्तार करने के लिए ईडी के पास दो रास्ते हैं। पहला ये है कि समन की अवहेलना करने पर आईपीसी की सेक्शन 174 के तहत एक नया केस दायर कर सकते हैं, उस पर सुनवाई होगी और कोर्ट संबंधित व्यक्ति को दोषी मानता है तो उसे एक महीने की जेल भी हो सकती है। वहीं यहां पर देखा गया है कि अपने 60 साल के अधिक के इतिहास में ईडी ने इस रास्ते को अपनाकर किसी को गिरफ्तार नहीं किया है। अब देखना होगा कि आखिरकार arvind kejriwal, हेमंत सोरेन और तेजस्वी के लिए ईडी का अब अगला बड़ा कदम क्या कुछ होगा, क्योंकि दावे ये तक किए गए हैं कि ईडी का रुख कोर्ट की तरफ होगा, कोर्ट से वारंट जारी किया जाएगा और तब जाकर यहां पर एक कड़ा एक्शन लिया जा सकता है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।